हेलो एवरीवन, तो गाइस आज हम बना रहे हैं पापड़, वो भी बहुत ही कुरकुरे और बहुत ही चटपटे chawal ke papad गाइस आज बना रहे हैं, जो बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम टाइम में बन के रेडी हो जाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने एक कप चावल का आटा लिया है। आप कोई भी चावल ले सकते हो, नॉर्मल जो घर पे होते हैं, जो हम खाते हैं नॉर्मल चावल बना के, उसको बारीक आप मिक्सर में डाल के पाउडर बना लीजिएगा। और इसके बाद हम एक पतीला लेते हैं, आप चाहो तो कढ़ाई भी ले सकते हो। इसमें चावल का आटा हम ले लिए हैं, अगर आप चाहो तो किसी कटोरी या किसी चीज़ से भी माप सकते हो। और इसमें हमने सबसे पहले उसी कप से जिससे हमने चावल लिया है उसी से दो कप पानी डालकर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो चावल का आटा है वो पानी के साथ मिक्स हो गया है गाइस। तो अब हम इसमें और भी पानी डालेंगे, क्योंकि एक कप चावल के आटे में हमको सात कप पानी डालना है। तो ये चौथा कप हो गया। और इसके बाद जो बचे हुए पानी के कप है, जैसे कि ये पाँच कप, छः कप और हमने ये लास्ट वाला सात कप डाल दिया है पानी, बिल्कुल बराबर मात्रा में है। और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद गाइज हम इसे पकाएंगे। तो सबसे पहले गैस ऑन करते हैं और इस पर रखेंगे हम कढ़ाई, मतलब जो भी पतीला है उसे, और उसमें जो हमारा पानी और चावल का पाउडर मिक्स है उसे चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हम पकाएंगे इसे। और इसमें पकाते हुए तकरीबन टाइम लगेगा पंद्रह बीस मिनट, लेकिन जैसे कि इसे हाई फ्लेम पे हम नहीं बना रहे हैं, मीडियम फ्लेम पे बना रहे हैं, जिससे कि ये तली में चिपके भी ना और अच्छे से पक जाए, जैसे कि चावल पकते हैं। तो इसी तरह हमने इसे चलाते हुए थोड़े थोड़े देर पे पकाते हुए, मतलब टाइम लगेगा और ये अच्छे से पक जाएगा। तो आप देखिए गाइस, अगर नहीं चलाएंगे तो नीचे तली में चिपक जाएगा और लम्स भी बन जाएंगे। तो आप देख सकते हो कि धीरे धीरे ये गाढ़ा होता चला जा रहा है, जैसे जैसे पकता जाएगा ये गाढ़ा होता चले जाएगा। तो इसको हाई फ्लेम पे नहीं पकाएंगे, मीडियम टू लो फ्लेम पे, मतलब इसी तरह पकाना है। और ये जैसे चलाते जाएंगे मिक्स होते जाएगा, थोड़ा टाइम लगेगा और ये गाढ़ा होता जाएगा। तो आप देख सकते हो गाइस कि जो मौसम है वो बहुत अच्छा नहीं है, कहीं बादल हैं, थोड़ा सा धूप, मतलब अजीब सा मौसम है, जैसे लग रहा है कि पापड़ के लिए नहीं है। कभी धूप हो रहा है तो कभी हल्का सा बादल आ जा रहा है। तो ऐसे मौसम में भी ये पापड़ बन सकते हैं। तो इसे चलाते हुए हमको लगा कि थोड़ा बहुत जैसे कि कहीं कहीं लम्स जैसे मतलब गुठली टाइप में आ रहे हैं, तो हमने इसे बैटर मिक्स करने वाले से हमने इसे मिक्स कर दिया। इससे बहुत ही अच्छे से कोई भी चीज़ मिक्स हो जाती है। तो इसे मिक्स कर देंगे गाइस। और आप देख सकते हो कि जो लम्स थे वो थोड़े से कम होंगे। तो मतलब इसी तरह पकते पकते आप देख सकते हो कि थोड़े गाढ़े होते चले जा रहे हैं, यानी ये थोड़े देर में पक के रेडी हो जाएंगे गाइस। तो इसी तरह हम इसे पकाते चले जाएंगे। और ये गाइस जैसे कि जिस दिन बना रहे हैं अचानक से बारिश जैसा मौसम हो गया, या आप इसे डायरेक्ट धूप में भी पका सकते हो और पंखे के नीचे भी सुखा सकते हो। तो हमने इसे चेक करने के लिए आपको दिखा देते हैं कि देखिए कैसे चेक करना है। एक कलछी के पीछे आप देख सकते हो कि थोड़ा सा बैटर फैल रहा है क्लीन करने पे उंगली से, तो यानी अभी ये पकेगा नहीं। तो ऐसे कंडीशन में अगर हम इसे बनाएंगे तो फट जाएगा। तो हमने थोड़ा सा इसमें फ्लेवर के लिए जीरा और मिर्च कट करके आप डाल सकते हो। इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालना है गाइस, तो बहुत ज़्यादा पापड़ में नमक नहीं डाला जाता है। तो हमने इसमें एक चम्मच और थोड़ा सा डाल दिया है और इसमें हमने थोड़ा सा ये सोडा डाल दिया है, मीठा सोडा होता है ना खाने वाला, वो डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहो तो इसमें धनिया के कतरन भी डाल सकते हो, छोटे-छोटे कट करके धनिया के पत्ते होते हैं ना, उसे भी डालकर मिक्स कर सकते हो। तो जब हमने इसे मिक्स किया गाइस तो आप देख सकते हो कि इसका कलर चेंज हो रहा है। तो हमको लगा कि ये थोड़ा सा जीरा या मिर्च की वजह से थोड़ा-थोड़ा कलर चेंज हो गया है और इसे थोड़ी देर और पकाना है और इसे पकते हुए तकरीबन बारह चौदह मिनट हो गए हैं गाइस और ये अब पक के थोड़ी देर में रेडी हो जाएगा। तो एक बार आपको हम और दिखाते हैं। तो इसे हमने कलछी मतलब क्लीन कर लिया है और पीछे आप देख सकते हो उंगली से निशान लगाया है और इसके बाद इसे झटका देंगे। झटकारने पे आप देख सकते हो कि ये ज़्यादा फैल नहीं रहे, थोड़े-थोड़े फैल रहे हैं। तो हमने इसे थोड़ा सा एक मिनट के लिए और चलाते हुए पका दिया है। तो टोटली मतलब तेरह से चौदह मिनट लगेंगे या ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट लगेंगे पकते हुए मीडियम फ्लेम पे। और ये पक के रेडी हो गया गाइस। तो अब हमने गैस को बंद करके इसे गैस से उतार दिया है और आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा गर्म है। तो ऐसे अभी पापड़ ये नहीं बनेगा क्योंकि हम अगर प्लास्टिक पे इसे लगा रहे हैं, मतलब फैला रहे हैं, तो ये चिपक जाएगा, मतलब कि प्लास्टिक ही पकड़ के गल जाएगा। तो थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसे गोल गोल देख सकते हैं आप, बेडशीट के ऊपर हमने एक प्लास्टिक बिछा लिया है और ये रूम में ही हमने सबसे पहले, मौसम ख़राब था तो धूप में तो हमने डायरेक्ट नहीं किया है, हमने इसे रूम में ही पंखा चालू करके फैला दिया था और एक दिन तक मतलब हमने इसी तरह सूखने दिया था। तो नॉर्मली आप देख सकते हो कि बैटर ठंडा होने के बाद भी ये थोड़े गाढ़े हो जाएंगे और आराम से मतलब आप बना सकते हो गोल गोल पापड़। अगर आप चाहो तो किसी की हेल्प भी ले सकते हो अगर जल्दबाजी है तो। और इसी तरह हमने सारे पापड़ को बनाकर रेडी कर लिया है गाइस रूम में ही। और इसके बाद रात में हमने इसे पलट दिया, तब तक ये पलटने लायक हो गया था और आप देख सकते हो कि ये टूट भी नहीं रहे हैं, बिल्कुल क्लीन है। और सुबह मतलब आपको दिखा देते हैं कि दूसरे दिन जब ये धूप लग गया पूरा तो ये इस कंडीशन पे आ गया, मतलब कि आप देख सकते हो जैसे लग रहा है पूरा कलर किया हुआ है, लेकिन इसमें हमने कलर तो बिल्कुल नहीं डाले थे। ये सूखने के बाद ऑटोमेटिक कलरफुल हो गए, पता नहीं कैसे। तो इसे हमने सुखा लिया है, ये दो दिन की धूप लगी है और इसके बाद ये रेडी हो गए हमारे चावल के पापड़। तो आप देख सकते हो कि ये जैसे कि बिल्कुल चिप्स जैसे हो गए हैं, जैसे देख कर लग रहा है ना कि चिप्स बने हैं। तो हमने इसे तलने के लिए सबसे पहले तेल गरम कर लिया है अच्छे से और इसके बाद हम जो चावल के पापड़ हैं उसे डाल रहे हैं। तो आप देख सकते हो गाइस कि बिल्कुल छोटे-छोटे पापड़ हमारे तल के बड़े-बड़े हो जा रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि बिल्कुल जैसे कि देखने में ये पापड़ आसानी से तल गए हैं और बहुत अच्छे से ये मतलब कि तल के रेडी भी हो जाएंगे। तो इसी तरह हमने थोड़े से पापड़ को तल के निकाल लिए हैं खाने के लिए भी, क्योंकि इतने टेस्टी थे कि जैसे बनाना तो पहले ही हमने बना के रख लिया है, तो इसे तल के टेस्ट भी करना था। तो हमने डायरेक्ट आपको मतलब कि शूट करते वक्त ही वीडियो को हमने इसे तल लिया है। और आप देख सकते हो गाइस कि ये बड़े-बड़े पापड़ हमारे जो तल के निकल रहे हैं। और इसी तरह हमने कुछ पापड़ को तल दिए थे। तो एक कप चावल में हमने तकरीबन 100 पापड़ के करीब में बनाए थे। कुछ पापड़ थे कि क्या बताऊं आपको, कबूतर लेकर भाग गए और मैं उन्हें बचा भी नहीं पाई। तो जो बचे थे उसे ही हमने लाया कि चलो जो तो बचे। तो ये देखिए गाइज हमारे पापड़ जो हैं वो तल के रेडी हो गए हैं। और ये सूखने के बाद बहुत छोटे-छोटे हो गए थे, लेकिन तलने के बाद आप देख सकते हो कि बड़े-बड़े इसमें मिर्च भी दिख रही है और कहीं-कहीं जीरा भी है जो हमने डाला था वो दिख रहे हैं। अगर धनिया होते तो धनिया के पत्ते भी दिखते। तो गाइस ये रेडी हो गए हैं हमारे पापड़ बनके, बहुत ही मतलब क्रिस्पी हैं और बहुत ही हल्के हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कि चावल के पापड़ हैं तो हल्के तो बनते ही हैं। तो ये भी बहुत ही टेस्टी कुरकुरे और आपको दिखाते हैं गाइस कि जितने ये पतले हैं उतने ही ये कुरकुरे भी हैं। एक कप चावल के आटे से आप इसे बनाकर रख दीजिए और इसे आप पूरे मतलब कि सीज़न मतलब होली आ रहा है तो आप इसे खा सकते हो या किसी गेस्ट को खिला सकते हो गाइज। और बहुत आसानी से ये बन के रेडी हो जाएगा। तो आपको तोड़ कर दिखाते हैं, बहुत ही क्रिस्पी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है गाइज तो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हर हर महादेव।